Hello नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ITI and cits welder trade channel में। चैनल में पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। दोस्तों आपने थंबनेल देख के समझ गए होंगे कि हम क्या बनाने वाले हैं आज। तो दोस्तों मैं बता देता हूँ आपको कि आज हम बनाएंगे setting up the arc welding equipments and straight line bead on MS plate. ठीक है दोस्तों, तो हम ये बनाएंगे। आप इस जो वीडियो में हम यही सीखेंगे कैसे बनता है। इसके लिए दोस्तों आपको चाहिए एक पेंसिल और आपको चाहिए होगा एक जो आपने देखा होगा इसको, इसे बोलते हैं डी। ठीक दोस्तों, इसको आप डी बोलते हैं और ये जो है आपका, इसको बोलते हैं स्केल या फुट्टा। ठीक है, तो आपको ये तीन चीज़ और एक और इम्पोर्टेंट जो होता है हमारा, जो हर चीज़ को मिटा दे, वो इरेजर। ठीक है, पेंसिल वाली चीज़ को। ठीक है दोस्तों, तो आपको ये चार चीज़ चाहिए। अगर आपके पास है तो आप बनाना स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों अगर आपके पास चार चीज़ें नहीं होंगी तो फिर आपको जाना पड़ेगा भाग भाग के, गलती होगी, रबड़ चाहिए, ये चाहिए, वो चाहिए। ठीक है दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। और आपकी ये जो सेकंड प्रैक्टिकल होती है ITI में या CITS में, ठीक है, वेल्डर ट्रेड से हैं आप, तो सेकंड प्रैक्टिकल आपकी ये होगी। फर्स्ट प्रैक्टिकल दोस्तों मैंने करा दी है, तो आपने नहीं देखी तो जाके वीडियो की प्लेलिस्ट में देख सकते हैं आप, welding alimentary practical वाली। ठीक है दोस्तों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको इनको साइड में रखना है। पहले हमें पेंसिल यूज़ करनी है। पेंसिल यूज़ करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे आना है अपने फ्रंट पेज पे, जैसे कि आप यहाँ पे आ जाएँ। ठीक है, यहाँ आने के बाद आपको क्या लिखना है कि सिंपली आपको लिखना है डेट ऑफ स्टार्ट, क्योंकि हम जिस दिन स्टार्ट करेंगे वो हम डेट डालेंगे, तो डेट ऑफ स्टार्ट। ठीक है दोस्तों, तो ये आप लिख दिए यहाँ पे अपना डेट जो भी है आप यहाँ मेंशन करें। ठीक है, आप दोस्तों पेन से लिख सकते हैं। मैं दोस्तों क्या पेन लेने जाऊँ, थोड़ा मैं आलसी टाइप का हूँ। ठीक है, तो डेट ऑफ स्टार्ट और यहाँ पे डेट ऑफ क्लोज। ठीक है, डेट ऑफ क्लोज, और यहाँ पे ऐसे बना सकते हैं आप। ठीक है, ऐसे करने के बाद दोस्तों आप यहाँ लिखे अपना एम दोस्तों यहाँ पे एम लिखे यहाँ पे। ठीक है, एम क्या है हमारा, जो मैंने अभी बताया आपको पढ़ के, वही लिखेंगे हम। क्या हमारा setting up the arc welding equipments and straight line bead on MS plate।
PLAT। दोस्तों L ज़्यादा हो गया तो इसको मैं T, ठीक है। तो दोस्तों आपको ये लिखना है, अपनी जो आप बनाएंगे प्रैक्टिकल उस पर आपको ये लाइन ज़रूर से ज़रूर से ज़रूर से ज़रूर से ज़रूर लिखनी है दोस्तों, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं। अब आपको क्या करना है कि आपको वो जो है प्लेट बनानी है, जिस पे हमें प्लेट बनानी है हमें, जिस पे हम बनाएंगे क्या, straight line bead. चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया था कि आपको चाहिए था एक डी और एक स्केल, तो इसकी ज़रूरत पड़ जाएगी हमको। सबसे पहले आपको क्या करना है कि आप जो आपका पेज होगा उस पेज से आपको आधे से नीचे आना है, ठीक है। तो आधे से नीचे आएंगे तो आपको क्या करना है कि सिंपल आपको एक कहीं पे डॉट ले लेना है, जैसे कि मैं यहाँ पे ले रहा हूँ, ठीक है। ठीक दोस्तों, यहाँ मैंने एक डॉट ले लिया। अब यहाँ पे मैं डॉट लेके अब दोस्तों इसको मैं 10 mm जो है इसको नीचे कर देता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं अपने फ़ोन के स्क्रीन पे या लैपटॉप चला रहे होंगे तो लैपटॉप में भी देख सकते हैं, ठीक है। लेकिन दोस्तों ज़्यादातर बच्चे हैं जो फ़ोन में ही देखते हैं, क्योंकि ज़्यादातर ITI के बच्चे जो हैं थोड़े गरीब टाइप के होते हैं, ठीक है। तो चैनल दोस्तों हमारा है ये, इस पर सब चीज़ आपको प्रोवाइड की जाती है, वेल्डिंग ट्रेड से related, job theory, practical, question answer. कोई फीस नहीं ली जाती, सिर्फ आपको लाल बटन जो है सब्सक्राइब को प्रेस करना है, फिर मैं आपके पास जो भी वीडियो डालूंगा सबसे पहले आपके पास पहुंच जाएगी, ठीक है। तो सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, आपको मैंने ये लाइन जो है जैसे मैंने बताया आपको, ये लाइन आपको ड्रॉ कर लेनी है। उसके बाद आपको इसे जो है इससे आपको जो ये 90 डिग्री एंगल पे इसको सेट करना है, ठीक है। जैसे मैं सेट कर रहा हूँ इसको, ठीक है। तो ऐसे आप सेट कर ले, इस लाइन, ये वाली लाइन जो इस लाइन से टच होनी चाहिए, और दोस्तों ये 90 पे जा रही है हमारी। ऐसा करने के बाद आपको यहाँ पे दोस्तों जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे यही लिया हमारा, तो यहाँ पे देख सकते हैं आप यहाँ पे 30 लिखा है, ठीक है। तो यहाँ पे 30 के पास यहाँ पे आपको एक ऐसे पॉइंट लगा देना है और इधर भी आपको एक पॉइंट लगा देना है, ठीक है। दोस्तों हमने 30 पे ही क्यों लिया दोस्तों, मैकेनिकल लाइन में हमेशा हम 30 डिग्री पे ही कोई भी डायग्राम बनाते हैं, ठीक है। तो इसलिए मैंने 30 पे लिया है। आप भी 30 पे ही ले, नहीं तो हमारा डायग्राम जो है आपका डायग्राम में तो ठीक बनेगा, आपका थोड़ा टेढ़ा बन सकता है, ठीक है। तो ये दोस्तों मैं यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे 0 से 5 आप मैंने यहाँ पे डायमेंशन ले ली और यहाँ पे मैंने 0 से 5 तक एक लाइन भी खींच दी है, ठीक है। तो आप भी एक लाइन ऐसे खींच दें, ठीक है। ऐसा करने के बाद दोस्तों आप इस साइड जो है 10 सेंटीमीटर की एक लाइन खींच दें, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे ये 10 तक मैं एक लाइन ऐसे ड्रॉ कर देता हूँ, ठीक है। दोस्तों आप इसको सेट स्क्वायर से ही बना सकते हैं, प्रकार से भी बना सकते हैं, लेकिन दोस्तों मैं बना रहा हूँ आपके लिए डी और स्केल से, ठीक है। तो अगर आप चाहते हैं कि मैं प्रकार से बनाऊँ या सेट स्क्वायर से बनाऊँ तो कुछ नहीं करना, आपको कमेंट बॉक्स में मेंशन कर देना है, मैं आपके लिए बना दूंगा, ठीक है। तो दोस्तों इसको भी आपको क्या करना है कि आपको इसको नीचे जो है 10 सेंटीमीटर 10 mm जो है इसको नीचे करना है। तो ये दोस्तों 10 mm हो गई आपकी। तो यहाँ पे एक डॉट लगा दिया इस साइड, और सेम इधर भी आपको क्या करना है दोस्तों 5 नाप ले नाप लेते हैं हम, नहीं तो हमारा गड़बड़ होने का चांस हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये आ रही है यहाँ पे, ठीक है। तो इसको भी हम सीधा 90 डिग्री पे रखें। इसको 90 डिग्री हमारा दोस्तों सीधा होता है, इतना तो आपको पता ही होगा, मुझे उम्मीद है आपसे, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक आप 10 ले लें, ठीक है। लेने के बाद दोस्तों ये 10, ये 10 और ये 10। अब इसको आप क्या करें, इन सबको मिला दीजिए, ठीक है। मिलाने के बाद आपका नीट एंड क्लीन जो है एक आपका ऐसा डायमेंशन जो है तैयार हो जाएगा, ठीक दोस्तों। तो ये आपका जो है आप देख सकते हैं अपने फ़ोन के स्क्रीन पे कि आपका ऐसा तैयार हो चुका है, ठीक है। अब दोस्तों आपको क्या करना है कि आप इसके जो है यहाँ से एक लाइन लेनी है। इसके लिए फिर हमें क्या करना है, हमें डी लेना है। डी लेने के बाद आपको फिर से इसको यहाँ सेट करना है। सेट करने के बाद आपको देखना है कि 30 डिग्री कहाँ पे जाता है, ठीक है। तो 30 डिग्री दोस्तों हमारा यहाँ से ये 90 डिग्री पे था, 30 डिग्री कहाँ जाएगा, ये रहा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने पॉइंट ले दिया, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे पॉइंट ले दिया मैंने। अब इधर से मैं इसको 5 सेंटीमीटर जो है फिर 5 सेंटीमीटर जो है फिर से एक लाइन ऐसे खींच दूंगा, ठीक है। तो ये दोस्तों आप देख सकते हैं अपने फ़ोन की स्क्रीन पे 0 से 5, तो मैंने 0 से 5 तक एक लाइन कैसे ड्रॉ कर दी, ठीक है। दोस्तों कैसे की है ये आपको पता होगा, 30 डिग्री में मैंने पॉइंट लिया था, ये 0 से 5 हो गई। अब दोस्तों आप इससे इस पॉइंट को और इस पॉइंट को क्या करें, आपस में इसको मिला दें, ठीक है। तो दोस्तों आप इसको मिला देंगे तो आपका जो है बेहतरीन आपका एक प्लेट जो है तैयार हो चुका है, ठीक है। दोस्तों आप देख सकते हैं कितना हमारा बढ़िया प्लेट तैयार हुआ है। अब दोस्तों आपको क्या करना है कि हमारी MS plate बन गई। अब दोस्तों ये जो हमें बेस लाइन है इसको हम मिटा देते हैं क्योंकि हमें इसकी अब कोई आवश्यकता नहीं है। तो आवश्यकता नहीं है तो हमें इसको रखने का कोई मतलब नहीं बनता, ठीक है। तो मैं इसको मिटा देता हूँ, ठीक है, आप भी मिटा दें। अब दोस्तों आपने ये बना दिया। बनाने के बाद आपको क्या करना है कि इस वाले लाइन पे हमें straight line bead दिखानी है। तो दोस्तों आप ज़्यादा नहीं तो ज़्यादा दिखाएंगे straight line bead तो हमारा ख़राब हो सकता है, तो आप इसमें 2 बीड दिखा सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों 2 बीड कैसे दिखाना है आपको, एक जो बीड है ऐसे पॉइंट लगा लें, यहाँ पे एक डॉट और एक यहाँ पे डॉट, एक डॉट छोड़ दीजिए, फिर एक यहाँ पे डॉट और एक यहाँ डॉट, ठीक है। तो आप ऐसे डॉट लगा लें, ठीक है। अब दोस्तों इस साइड भी हम क्या कर देंगे, ऐसे ही डॉट लगा लेंगे, ठीक है, क्योंकि दोनों साइड तो हमारा 5 था ही, क्योंकि हमने आपके सामने ही नापा। तो यहाँ पे डॉट और यहाँ पे डॉट और यहाँ पे डॉट और यहाँ पे डॉट, ठीक है। तो आप जहाँ पे पॉइंट है वहाँ पे डॉट लगा दीजिए। अब दोस्तों आपको क्या करना है, डॉट डॉट आपको मिलाना है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं मैं ऐसे मिला रहा हूँ इसको, अभी मिला दीजिए, ठीक है। तो दोस्तों ये आपका यहाँ से यहाँ तक मिला दिया मैंने, और दोस्तों इसको भी मैंने ये वाला डॉट, ये वाला डॉट मिला दिया, ठीक है।
सारे डॉट को दोस्तों आपस में मिला देना है आपको, ठीक है। मिलाने के बाद आपको आगे का प्रोसेस बताता हूँ क्या होगा, ठीक है दोस्तों। वीडियो आपको पसंद आ रही है तो वीडियो को आप सिंपल सा क्या कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए। और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर सकते हैं अगर हमें हमारी वीडियो आपको पसंद आती है तो, ठीक है। नहीं दोस्तों क्यों टाइम वेस्ट करना चाहते हैं आप अपना, ठीक है। दोस्तों आपके पास ऐसे लाइन तैयार हो गई है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, एक लाइन छोड़ के दूसरी वाली लाइन को ऐसे हमें थोड़ा सा ऐसे गोलाकार देना है, ठीक है। ऐसे गोलाकार गोलाई दे दीजिए ऐसे, ठीक है। और इसको भी ऐसे गोलाई दे दीजिए, ठीक है। अब दोस्तों आपको कुछ कुछ शेप तैयार हो गया है। अब दोस्तों हम इस पर क्या करेंगे, अब welding Bead लगाना शुरू करते हैं, ठीक है दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप आराम आराम से लगाए दोस्तों, ठीक है। ये दोस्तों आपका एक लाइन तैयार हो चुका है। अब दूसरी लाइन तैयार करेंगे हम। तो दूसरी लाइन भी आपको आराम आराम से लगानी है, ठीक है दोस्तों। तो आपकी जो है ये दोनों प्लेट पे दोनों बीड हमारी लग चुकी है, ठीक है। तो ये आपका जो क्या तैयार हो गया, ये straight line bead जो हमारी तैयार हो गई है। अब दोस्तों इसके बारे में हमें थोड़ा लिखना भी पड़ेगा, क्या लिखेंगे वो आप देखिए इस वीडियो में, ठीक है। तो ये दोस्तों आपने तैयार कर दिया। आप दोस्तों इसकी डायमेंशन ज़रूरी है, ये डायमेंशन अगर आप नहीं देते हैं तो आपके नंबर और आपका टीचर थोड़ा गुस्से में आ सकता है, ठीक है। तो दोस्तों आपको यहाँ से 5 mm नीचे ऐसे इतना दूर तक आपको ऐसे डॉट ले लेनी है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ से भी आपको क्या करना है, यहाँ 5 mm छोड़ के नीचे आप एक लाइन 10 mm की, ज़्यादा बड़ी नहीं, 10 mm की एक लाइन ऐसे ड्रॉ कर लें, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे भी आपको क्या करना है, 5 mm छोड़ना है आपको, ये 5 mm इतना होता है, और 10 mm की लाइन ऐसे ड्रॉ कर ले, ठीक है। अब दोस्तों इनके सेंटर में आपको एक लाइन ड्रॉ कर देनी है, जैसे कि आप देख सकते हैं, ये देखिए इसका सेंटर और इसका सेंटर दोनों का सेंटर में मिला के एक लाइन ऐसे ड्रॉ कर दे रहा हूँ, ठीक है। दोस्तों इधर भी सेम ऐसे इसका सेंटर और इसका सेंटर आप मिला के एक लाइन ऐसे ड्रॉ कर दीजिए, ठीक है।
ओके दोस्तों, अब दोस्तों आपको क्या करना है कि आपको तीर का निशान बनाना है। तीर का निशान बनाने के बाद इसमें इसको डायमेंशनिंग लाइन बोलते हैं, ठीक है। इसके बाद आपको लिखना है ये 100 का हो जाएगा। अभी बताता हूँ आपको कौन सा 100 होगा। ये आपका 100 यानी 100 mm का, और ये आपका 50, ओके। और दोस्तों ये जो है आपका इधर वाला भी हो जाएगा 10 का, तो इसके यहाँ से 5 mm इधर ले लीजिए, ठीक है, इतना, और इधर भी इसको भी, ठीक है दोस्तों। और यहाँ से एक यहाँ पे ऐसे, ठीक है दोस्तों, और यहाँ पे भी तीर का निशान बना दीजिए, ठीक है दोस्तों। ये जो तीर का निशान थोड़ा ख़राब हो गया, कोई बात नहीं, चलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप इसको लिख दीजिए 10, ठीक है, आपका हो जाएगा 10। अब दोस्तों आपका ये जो है कंप्लीट हो चुका है। कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है कि आपको हमेशा एक लाइन जो है ज़रूर लिखनी है नीचे, यहाँ पे ज़रूर लिखनी है। आप नोट बना के यहाँ पे लिख दीजिए आप साइड में NOTE note, all dimension in mm, ठीक है दोस्तों। ये लिखने से दोस्तों आपको क्या फ़ायदा है, ये जो 50-100 आपने लिखा है तो इसको पता लग जाएगा कि सारी जो डायमेंशनिंग है mm में है, ठीक है। अब दोस्तों क्या करना है कि आपको इसके अंदर भी आपको नाम दे देना है कि हमारी क्या है, ये वेल्डिंग बीड है, और ये हमारा जॉब है, ये हमारा ये है, हमारा वो है, ठीक है। तो दोस्तों ये इसको मैं देखिए मैं ऐसे ले, आप भी ऐसे कर लें, ठीक है। एक यहाँ से ले जा रहा हूँ लाइन और इसको इस लाइन से ऐसे टच करूँगा तो इस तरह से बन जाएगा। और यहाँ पे आपको ऐसे यहाँ पे अंदर अंदर आपको तीर का निशान बनाना है ऐसे, और यहाँ भी एरो बना देनी है आपको, और यहाँ पे आपको लिख देना है सिंपली दोस्तों जो भी है ये है क्या है, ये है वेल्डिंग बीड हमारी, तो welding Bead, ठीक है। अब दोस्तों ये है आपका क्या, ये जो हमारा प्लेट के ऊपर निशान है दोस्तों, प्लेट है, तो इसको ऐसे करके इधर कर दीजिए, और ये आपका यहाँ पे तीर का निशान, ठीक है। और ये आपको यहाँ पे लिख दीजिए क्या है, ये हमारा वर्क पीस, ठीक है, वर्क पीस PIECE, ठीक है दोस्तों, वर्क पीस आपका हो गया। अब दोस्तों हमारा लगभग कंप्लीट हो चुका है। कंप्लीट होने के बाद आपको कुछ चीज़ें और लिखनी है। कुछ चीज़ें और लिखने का मतलब दोस्तों इसके जो है टीचर आप चेक कर सकते हैं आपके। तो यहाँ पे आप लिखिए, यहाँ पे साइड में सीक्वेंस ऑफ जॉब, जो भी आपने किया यानी किस तरह से तैयार किया वो लिखेंगे, ठीक है।
Sequence of job, ठीक है। तो क्या क्या किया आपने वो लिखेंगे यहाँ पे सीक्वेंस ऑफ जॉब में। हो सके तो इसको कैपिटल में लिखे, नीचे वाला तो कैसे भी चल जाएगा, ठीक है। तो पहला हमने क्या किया, जब भी हम किसी मेटल को काटेंगे तो उसको पहले क्या करेंगे, मार्किंग करेंगे, ठीक है। तो मार्किंग लिखे वहाँ पे, ठीक है, मार्किंग। उसके बाद सेकंड स्टेप क्या होता है आपका, तो सेकंड स्टेप हमारा हो जाएगा कटिंग, ठीक है। मार्किंग बाद कटिंग, फिर उसके बाद क्या है, उसको क्या करेंगे, फाइलिंग करेंगे, तो फाइलिंग लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, उसको हम फाइलिंग करने के बाद कहाँ ले जाएंगे उसको, place of the weld table, तो उसको ले जाएंगे वेल्डिंग टेबल के पास, तो लिखेंगे place of the weld table. Okay दोस्तों, अब दोस्तों ये हमारे तीन स्टेप हो गए। अब क्या करेंगे, हम वेल्डिंग टेबल पे ले गए, अब उसको क्या करेंगे, अब हमें उसको straight line bead लगानी है, तो यहाँ पे लिखेंगे हम फिफ्थ में make straight line bead, make straight line bead on the THE on the job. ठीक है दोस्तों, आपने straight line bead लगा दी उस पर। अब क्या करेंगे हम, straight line bead लगाने के बाद हमारा क्या होता है, उसके ऊपर स्लैग हो जाता है, तो क्या करेंगे, remove slag on chipping hammer, ठीक है, आपका CHI chipping hammer, chipping ये आपका हैमर हो जाएगा, यहीं लिख देता हूँ मैं, ठीक है। तो remove slag on chipping hammer. और दोस्तों सातवां पॉइंट आप लिख दें हमारा कि हमने चिपिंग भी कर दी, उसके बाद क्या होगा आपका, complete the job, complete on the job, आपका जो जॉब है वो पूरी तरह कंप्लीट हो गया। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारा यहाँ तक कंप्लीट होता है। तो कैसी लगी आपको वीडियो? वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को सिंपल से आपको लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें। ठीक है दोस्तों, और आप अपने जो सुझाव है हमारे कमेंट बॉक्स में मेंशन करें कि सर यहाँ पे प्रॉब्लम है, आप ये कर लीजिए तो वीडियो आपका और अच्छा चलेगा। मतलब अपना फीडबैक आप दे सकते हैं हमारे कमेंट बॉक्स में। ठीक है दोस्तों, और आप कौन सा जॉइंट चाहते हैं नेक्स्ट वो भी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.